भैसा वेग्यानिकों ने एक शेप शिफ्टिंग रोबोट बनाया है वेट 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 ऐसा तो कुछ किसी मूवी में भी था ना? हाँ जी, टर्मिनेटर में तो ये उससे कैसे अलग है? इसके पास अपना दिमाग नहीं है इसे वेग्यानिक कंट्रोल कर सकते हैं तो फिर इसे लेकर इतना हला क्यों मच रहा है? क्योंकि ये बना है गैलियम मेटल से जिसे हम बदलती हुई मेगनेटिक फिल्ड से कंट्रोल कर सकते हैं है? पर गैलियम तो मेगनेटिक है ही नहीं तो ये कौन सी तिगडम बाजी है? हाँ, यही तो है सारा खेल वग्यानिकों ने गैलियम के अंदर मैगनेटिक मेटल के नैनो पार्टिकल मिक्स कर दिये पर वग्यानिक इसे कंट्रोल कैसे कर रहे हैं? देखो, गैलियम के अंदर डाले गए मैगनेटिक पार्टिकल बदलती हुई मैगनेटिक फील्ड के संपर्क में आते ही तापमान बढ़ा कर उसे मेल्ट कर देते हैं और अगर ये रोबोट किसी के पेट में भी हुआ तो टेंशन की कोई बात नहीं क्योंकि ये मात्र 30 डिगरी पर पिखल जाता है और इसे किसी भी आकार में बदल कर इस्तेमाल कर सकते हैं आपके हिसाव से इस टेकनोलोजी का और क्या इस्तेमाल हो सकता है?